Welcome everyone. हम पढ़ रहे थे सॉल्यूशंस और पिछले लेक्चर में हमने बात की थी कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ की। कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ में हमने पढ़ा था कि ऐसी प्रॉपर्टी हैं जो अमाउंट ऑफ सॉल्यूट पे तो डिपेंड करती हैं बट उसकी नेचर पे डिपेंड नहीं करती हैं, बशर्ते कि जो सॉल्यूट है वो नॉन वोलाटाइल हो। इसी कड़ी को हम आगे बढ़ाते हैं। हमने एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट के लिए Thermodynamic Derivation किया है। आज हम बात करेंगे Depression in Freezing Point के बारे में और उसकी Thermodynamic Derivation करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Depression in Freezing Point means जैसे जैसे हम नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट डालेंगे किसी भी सॉल्वेंट के अंदर, तो जितने टेम्परेचर के ऊपर वो सॉल्वेंट, प्योर सॉल्वेंट फ्रीज हो रहा था, सॉलिडिफाई हो रहा था, उससे लोअर टेम्परेचर चाहिएगा हमें अब उसको सॉलिडिफाई करने के लिए। हमने जाना था कि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो एंट्रोपी है उसको डिक्रीज करने के लिए सॉल्यूशन के अंदर हमें ज़्यादा एफर्ट करना पड़ता है बजाय कि प्योर सॉल्वेंट के, जिसकी एंट्रोपी पहले से ही कम है। अगर हम वेपर प्रेशर टेम्परेचर कर्व देखें प्योर सॉल्वेंट के लिए और सॉल्यूशन के लिए, तो वो कुछ इस तरीके से होगा कि प्योर सॉल्वेंट के लिए जो लिक्विड फेज और वेपर फेज के बीच में इक्विलिब्रिया है, लिक्विड फेज और वेपर फेज के बीच में इक्विलिब्रिया है, यानी कि जब हमारा सॉल्वेंट है वो लिक्विड फॉर्म में है और उसके ऊपर उसके वेपर बन रहे हैं, वेपर प्रेशर बन रहा है, तो कितने टेम्परेचर पे कितना प्रेशर होगा, वो जो कर्व है यहाँ पे ए से लेके बी तक का कर्व है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि सॉल्वेंट, प्योर सॉल्वेंट के लिए किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर टी के ऊपर कितना वेपर प्रेशर होगा। ए से लेके बी तक किसके बीच में इक्विलिब्रिया है, लिक्विड फेज के और वेपर फेज के। प्योर सॉल्वेंट बी पॉइंट पे जाने के बाद इसके बी के ऊपर क्या हो जाता है, फ्रीज हो जाता है हमारा जो प्योर सॉल्वेंट है। यानी जो बी पॉइंट है इसके कोरस्पॉन्डिंग टेम्परेचर को मैं फ्रीजिंग टेम्परेचर कहूँ प्योर सॉल्वेंट का, यानी कि टी एफ नोट, और इसके कोरस्पॉन्डिंग जो प्रेशर है इसको अगर मैं पी नोट मान लेता हूं तो पी नोट टी नोट, ये वाला जो टेम्परेचर पॉइंट है, ये वाला जो प्रेशर पॉइंट है, ये किससे कोरस्पॉन्डिंग है, freezing point of pure solvent. अब आपको पता है सॉल्वेंट जब लिक्विड फेज में था तो उसके वेपर ज्यादा बन रहे थे, और किसी भी सॉलिड के जो वेपर बनते हैं वो काफी कम बनते हैं, यानी सॉलिड के, अ, लिए जो वेपर प्रेशर होता है वो कम होता है और लिक्विड के लिए जो वेपर प्रेशर है वो ज्यादा होता है। तो बी पॉइंट के बाद जो कर्व है वेपर प्रेशर का वो एकदम से डिप शो करता है, डिक्रीज होता है बहुत ज्यादा प्रेशर में। तो बी से लेकर सी तक का जो कर्व है ये रिप्रेजेंट कर रहा है सॉलिड और वेपर फेज, सॉलिड और वेपर फेज, प्योर सॉल्वेंट के सॉलिड और वेपर फेज को ये क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है।
तो जो बीसी कर्व है उसको हम सब्लिमेशन कर्व कह सकते हैं, यानी कि बी से लेके सी तक का जो पोर्शन है यहाँ पे क्या हो रहा है, सब्लिमेशन हो रहा है सॉलिड से वेपर फेज। और जो ए से लेके बी का कर्व है ये वेपोराइजेशन कर्व हम कह सकते हैं, क्योंकि ए से लेके बी के बीच में क्या है, लिक्विड से वेपर बन रहे हैं। अब दूसरा कर्व है डी ई कर्व। जो डी ई कर्व है ये सॉल्यूशन के लिए कर्व है। आपको पता है कि जो प्योर सॉल्वेंट है उसका वेपर प्रेशर तो ज्यादा होता है किसी भी टेम्परेचर पे, और उसके कोरस्पॉन्डिंग टेम्परेचर पे ही यानी सेम टेम्परेचर पे ही जो सॉल्यूशन जिसके अंदर वही प्योर सॉल्वेंट किसी नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट के साथ मिक्सअप किया हुआ है वो सॉल्यूशन कम वेपर प्रेशर रखता है। That means जो उसका कर्व आएगा वो ए बी कर्व से नीचे की तरफ से आएगा, ए बी से नीचे की तरफ से आएगा। तो मान लिया ये जो कर्व है डी ई, ये सॉल्यूशन के लिए वेपर प्रेशर का कर्व है। डी से लेके ई तक का जो कर्व है इसके अंदर सॉल्यूशन लिक्विड फेज में है और इसके वेपर बन रहे हैं, यानी कि लिक्विड वेपर कंपोजिशन के लिए, लिक्विड वेपर इक्विलिब्रियम के लिए ये जो कर्व है डी से लेके ई तक, और ई पॉइंट पे जाने के बाद सॉल्यूशन भी फ्रीज हो जाता है। अब आप यहां से भी देख रहे हो कि जो बी पॉइंट है जहां पे सॉल्वेंट फ्रीज हो रहा है उसके लिए ज्यादा टेम्परेचर चाहिए था, और जो सॉल्यूशन फ्रीज हो रहा है ई पॉइंट पे कम टेम्परेचर पे जाके फ्रीज हो रहा है। अब हम इस ग्राफ से डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट लेंगे और उनकी वैल्यूज जो है वो क्लैसियस क्लैपेरॉन इक्वेशन में पुट करेंगे। हम सबसे पहले लेते हैं बीई कर्व को, यानी बीसी कर्व का वो पार्ट बी से लेके ई तक का कर्व। इस कर्व को अगर हम देखें तो बी पॉइंट के ऊपर आपको पता है प्रेशर की वैल्यू पी नॉट और टेम्परेचर की वैल्यू टी नॉट या टी नॉट एफ, जो फ्रीजिंग पॉइंट है प्योर सॉल्वेंट का। और जो ई पॉइंट है, ई पॉइंट के ऊपर फ्रीजिंग पॉइंट है किसका, सॉल्यूशन का। तो मैं इसको टी एफ से रिप्रेजेंट कर दूं, ये सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट है टी एफ, ना कि प्योर सॉल्वेंट का। तो ई पॉइंट पे क्या है, टी एफ तो टेम्परेचर है और प्रेशर मान लिया पी प्रेशर है, कुछ भी प्रेशर पी है। तो बीई कर्व के ऊपर अगर मैं क्लैसियस क्लैपेरॉन इक्वेशन लगाता हूं तो ये बीई कर्व जो कि सब्लिमेशन कर्व है, इसके ऊपर बी पॉइंट के कोरस्पॉन्डिंग तो क्या है, temperature T naught, vapour pressure P naught, और ई पॉइंट के corresponding temperature T F, vapour pressure P. Clausius Clapeyron equation क्या कहती है, log natural P two upon P one equal to del H by R one by T one minus one by T two. अब ध्यान देने की बात क्या है कि जो पॉइंट टू है इसको मैं ले लेता हूं बी और पॉइंट वन ले लेता हूं मैं ई। ई को अगर पॉइंट वन लूंगा तो ई के कोऑर्डिनेट पहले रखूंगा वन की जगह पे, पी वन की जगह पे प्रेशर आएगा कौन सा, ई के कोरस्पॉन्डिंग पी प्रेशर है, और टी वन की जगह पे टेम्परेचर आएगा कौन सा, ई के कोरस्पॉन्डिंग यानी कि टी एफ, जो कि सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट है।
अगर पॉइंट टू की बात करूँ तो यहाँ बी पॉइंट को पॉइंट नंबर टू ले रहा हूँ, तो यहाँ पे जो वैल्यू आएगी P2 की और T2 की, वो किसके कॉरस्पॉन्डिंग आएगी, बी के कॉरस्पॉन्डिंग आएगी, यानी कि प्रेशर की जगह पी नॉट और टेम्परेचर की जगह टी नॉट। अब जो ये इक्वेशन हमारी आई है इसके अंदर डेल एच की बात करते हैं, आर तो गैस कांस्टेंट है ही, डेल एच की बात करते हैं। जो बीई कर्व है, ये जो कर्व है ये है सब्लिमेशन कर्व, मींस यहाँ पे सॉलिड और वेपर फेज इक्विलिब्रियम में है, तो यहाँ पे जो एंथैल्पी होगी डेल एच होगी वो सब्लिमेशन के लिए होगी। तो यहाँ पे डेल एच क्या है, डेल एच सब्लिमेशन है। इसी को सोल्व करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं, तो एलसीएम लेंगे T F T, T naught और ऊपर T naught minus T F del H S by R. इसको अगर हम इनका जो डिफरेंस है टी नॉट और टी एफ का, ये क्या है, डेल्टा टी एफ, यानी कि टी नॉट एफ यानी टी नॉट के ऊपर तो प्योर सॉल्वेंट फ्रीज हो रहा था, टी एफ के ऊपर सॉल्यूशन फ्रीज हो रहा है, तो जितने हायर टेम्परेचर, हायर टेम्परेचर पे तो सॉल्वेंट फ्रीज हो रहा था और लोअर टेम्परेचर पे जाके टेम्परेचर डिक्रीज कर रहा है इस साइड, तो लोअर टेम्परेचर पे सॉल्यूशन फ्रीज हो रहा है। सॉल्यूशन कितने कम टेम्परेचर पे जाके फ्रीज हो रहा है तो वो क्या है, डिफरेंस होगा टी नॉट और टी एफ का। तो जो ये डिफरेंस है, ये डिफरेंस क्या है, डेल्टा टी एफ यानी कि depression in freezing point. Delta T F क्या है, Depression in freezing point. अब आपको पता है कि जो टी एफ नोट और टी एफ है इनकी वैल्यू बहुत ज्यादा डिफर नहीं करेगी, क्योंकि हम जो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ते हैं तो सबसे पहली बात यही है कि हम सॉल्यूशन डाइल्यूट लेते हैं। डाइल्यूट सॉल्यूशन होगा तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी की वैल्यू कम होगी। कोलिगेटिव प्रॉपर्टी की वैल्यू कम होने का मतलब क्या है, डेल्टा टी एफ काफी छोटी वैल्यू होगी। जब डेल्टा टी एफ काफी छोटी है तो टी एफ और टी एफ नोट के बीच का जो डिफरेंस है ये कम है, दोनों अप्रोक्सीमेटली इक्वल ही वैल्यू है, लगभग लगभग इक्वल वैल्यू है। तो T F equal to T naught, तो जो नीचे हमने टी एफ और टी नॉट की मल्टीप्लीकेशन की है हम इसको टी नॉट का स्क्वायर भी लिख सकते हैं। तो L N P naught upon P del H S by R delta T F by T naught square. अब ये आ गई हमारी इक्वेशन नंबर वन। अब चलते हैं हम दूसरे कर्व की तरफ। दूसरा कर्व कौन सा, ई एफ कर्व। जो ई एफ कर्व है, एक्चुअली में जो डी ई कर्व है, डी ई कर्व में एक एफ पॉइंट ऐसा होगा जो freezing point of pure solvent के टेम्परेचर पे ही होगा। यानी कि जो बी पॉइंट था, इस बी पॉइंट से हमने जो लाइन नीचे की तरफ ड्रा की जो टेम्परेचर टी नॉट के बारे में बता रही थी, ये लाइन कहाँ काटेगी, ये एफ पॉइंट के ऊपर काटेगी। तो ये जो एफ पॉइंट है ये एक्चुअली में सॉल्यूशन के लिए, सॉल्यूशन के लिए लिक्विड फेज और वेपर फेज का जो कर्व है, लिक्विड फेज और वेपर फेज का जो कर्व है उसके ऊपर आएगी। और इस एफ पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, इस एफ पॉइंट के कोऑर्डिनेट होंगे टेम्परेचर तो टी नॉट और वेपर प्रेशर जो होगा इससे कॉरस्पॉन्डिंग, क्योंकि सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर है ये पी नोट से भी अलग होगा, पी एस पी से भी अलग होगा, इसका हम पी एस नाम दे देते हैं, हमने नाम दे दिया इसको वेपर प्रेशर पी एस। और जो पॉइंट ई है इसके कोऑर्डिनेट हमने पहले भी देखे थे, टेम्परेचर इसका टी एफ है और प्रेशर इसका पी है। अब फिर से हम ई एफ कर्व के लिए, ई एफ कर्व के लिए हम क्या कर रहे हैं, क्लैसियस क्लैपेरॉन इक्वेशन के अंदर वैल्यू पुट कर रहे हैं। क्लैसियस क्लैपेरॉन इक्वेशन वही है, L N P two upon P one equal to del H by R one by T one minus one by T two. अब यहाँ पे जो हम सेकंड पॉइंट ले रहे हैं वो हम ले रहे हैं एफ पॉइंट और फर्स्ट पॉइंट ले रहे हैं ई पॉइंट, यानी ई को हमने अभी फर्स्ट रखा है, एफ को हमने सेकंड पॉइंट रखा है। तो जहां पे P2 और T2 की वैल्यू है वहां मैं F की वैल्यू पुट करूंगा, P2 और T2 की जगह मैं F की वैल्यू पुट करूंगा। P2 की जगह पे क्या आएगा PS, और T2 की जगह पे क्या आएगा T not, और P1 की जगह पे क्या आएगा प्रेशर P, जो कि E के कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू है, और T1 की जगह पे क्या आएगा TF आएगा, जो कि E के कॉरस्पॉन्डिंग ही वैल्यू है। तो जो हमारी इक्वेशन बनेगी L N P S upon P del H by R one by T F minus one by T naught. अब यहाँ पे ध्यान से देखो कि जो डेल एच है वो डेल एच किसके कॉरस्पॉन्डिंग है, डेल एच है कॉरस्पॉन्डिंग ई एफ कर्व के, और जो ई एफ कर्व है वो डी ई कर्व का पार्ट है, जहां पे हम सॉल्यूशन के लिक्विड फेज और वेपर फेज की बात कर रहे हैं। यानी कि यहाँ पे जो डेल्टा एच है वो लिक्विड और वेपर के बीच का कर्व है, तो डेल एच किसके लिए है, वेपोराइजेशन के लिए है, यानी कि लिक्विड से वेपर बन रहे हैं। तो डेल एच यहाँ पे क्या है, डेल एच वी है। हमने पिछला जो केस किया था उसके अंदर क्या था, उसके अंदर था डेल एच एस, यानी यहाँ पे सब्लिमेशन की बात कर रहे थे, और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं वेपोराइजेशन की। तो del H V by R one by T F minus one by T naught. इसको भी सोल्व आउट करते हैं तो यहाँ पे नीचे एलसीएम आ गया टी एफ टी नॉट और ऊपर T naught minus T F. T naught minus T F का मतलब क्या है, ये वाला गैप, ये वाला गैप, और जो ये गैप है क्या है, डेल्टा टी एफ, यानी कि Depression in Freezing Point. तो Depression in Freezing Point के लिए हमारी दूसरी इक्वेशन आ गई L N P S upon P equal to del H V by R delta T F by T naught square, क्योंकि हमने टी एफ और टी नॉट को लगभग लगभग सेम ही माना है, क्योंकि बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा एक डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए। तो T F into T naught क्या हो गया, टी नॉट स्क्वायर हो गया। अब हमारे पास ये आ गई इक्वेशन नंबर टू। अब जो ये पहली और दूसरी इक्वेशन है इनको हम यूटिलाइज करेंगे। कैसे कि हमने देखा कि जो सॉलिड है उससे अगर वेपर बनते हैं तो हम कहते हैं डेल्टा एच एस यानी सब्लिमेशन। लेकिन जनरली क्या होता है, सॉलिड से पहले लिक्विड बनता है। सॉलिड से लिक्विफिकेशन के लिए जो होता है वो होती है हीट ऑफ फ्यूजन यानी डेल्टा एच एफ, यानी कि सॉलिड से लिक्विड बना है तो हीट ऑफ फ्यूजन होगी, लिक्विड से वेपर बनेगा तो हीट ऑफ वेपराइजेशन होगी। अगर हमें, अगर हमें सिर्फ सॉलिड से लिक्विफिकेशन निकालनी है, डेल्टा एच एफ निकालनी है, तो हमें इस पूरे प्रोसेस से यानी सॉलिड से लेके जो वेपर बनाने वाला प्रोसेस है इसके अंदर से जो वेपराइजेशन है इसको मैं माइनस कर दूं। सॉलिड से वेपर बनने का प्रोसेस क्या है, सब्लिमेशन। तो हीट ऑफ सब्लिमेशन में से अगर मैं वेपराइजेशन निकाल देता हूं तो वह हीट ऑफ फ्यूजन बचेगी यानी कि लिक्विफिकेशन बचेगी। तो लिक्विड सॉलिड के इक्विलिब्रिया की बात होगी। अभी तक हमने जो दो इक्विलिब्रिया पढ़े हैं वो है एक तो सॉलिड से वेपर का इक्विलिब्रिया, दूसरा लिक्विड से वेपर का इक्विलिब्रिया। और हमें अगर फ्रीजिंग की बात करनी है तो हम फ्रीज किसको कर रहे हैं, एक सॉल्यूशन को यानी लिक्विड को। तो हमें बात करनी है किसकी, सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रिया की बात करनी है। सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रिया की बात करनी है तो हमें चाहिए डेल्टा एच एफ। और अभी तक हमने डील किया किससे, डेल्टा एच एस से यानी सब्लिमेशन से, और डेल्टा एच वेपराइजेशन से। और आपको पता चल गया है कि जो डेल्टा एच एफ है फ्यूजन के लिए जो हीट है वो delta H S minus delta H V के बराबर आएगी। अब हमने जो दो इक्वेशन यहाँ पे पीछे ड्राइव की हैं, ये इस इक्वेशन के अंदर डेल्टा एच वेपोराइजेशन है और इसे पिछली इक्वेशन के अंदर डेल्टा एच सब्लिमेशन है। अगर हम डेल्टा एच सब्लिमेशन वाली टर्म में से डेल्टा एच वेपोराइजेशन को घटा देंगे, डेल्टा एच सब्लिमेशन वाली टर्म में से डेल्टा एच वेपराइजेशन वाली टर्म घटा देंगे तो उनके लेफ्ट साइड भी जो इक्वेशन के लेफ्ट साइड में था L N P naught upon P और L N P S upon P, इनको भी घटाना पड़ेगा। जैसे हम इनको घटाएंगे तो जो लॉगरिथम के अंदर वैल्यू होती है उनको अगर हम डिवाइड कर रहे हैं अंदर, तो उनको अगर हम एक्सपेंड करते हैं तो logarithm of first minus logarithm of second, logarithm of first minus logarithm of second, L N P naught minus L N P पहली टर्म से आ गया और माइनस का निशान लगा के L N P S minus L N P दूसरी टर्म में से आ गया। राइट हैंड साइड में जो डेल्टा टी एफ है ये कॉमन है, आर सब में कॉमन है, टी नोट स्क्वायर का ये भी कॉमन है, यानी कि यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ Del H V, del H of vaporization और डेल एच ऑफ सब्लिमेशन, इनका डिफरेंस होगा, यानी del H of sublimation minus del H of vaporization. और ये हमने पिछले पेज पे भी देखा था कि del H of sublimation minus del H of vaporization क्या होगा, डेल एच ऑफ फ्यूजन, यानी कि लिक्विफिकेशन के लिए हीट, और बाकी चीजें कॉमन है। यहाँ पे L N P naught minus L N P S बचेगा क्योंकि एल एन पी से L N P cancel out हो गया। तो इसको अगर हम वापस से एग्रीगेट करते हैं दोनों को तो L N P naught by P S equal to delta T F delta H F divide by R T naught square. ये आ गई हमारी इक्वेशन नंबर थ्री। अब जो ये इक्वेशन नंबर थ्री है इसके अंदर हम देख रहे हैं कि ये तो है delta T F depression in freezing point, delta H F जो हीट ऑफ फ्यूजन है, R T naught square, T naught क्या है यहाँ पे, जो Freezing Point है प्योर सोलवेंट का, और R gas constant. P naught है लिक्विड का प्रेशर उसके Freezing Point पे, और पीएस है सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर प्योर सोलवेंट के Freezing Point के ऊपर ही, ठीक है। यानी जब प्योर सोलवेंट फ्रीज हो रहा था तब सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर क्या था। और हमें रिलेशन ड्राइव करना किसके बीच में, कि अमाउंट ऑफ सोल्यूट के बीच में और डेल्टा टीएफ के बीच में। तो अमाउंट ऑफ सोल्यूट के बीच में निकालने के लिए हम बात करेंगे राउल्ट्स लॉ की। राउल्ट्स लॉ कहता है कि P naught minus P S divide by P naught equal to X two, यानी relative lowering in vapour pressure is equal to mole fraction of non volatile solute. अगर हम इनको अलग अलग करते हैं तो P naught upon P naught one और P S upon P naught as it is किसके इक्वल आएगा, एक्स टू के इक्वल आएगा। अगर मैं P S by P naught को राइट हैंड साइड ले जाऊं और एक्स टू को मैं लेफ्ट हैंड साइड लेके आऊं तो वन माइनस एक्स टू किसके इक्वल आएगा, P S by P naught के। अगर मैं लॉगरिथम ले लेता हूं तो L N P S by P naught किसके इक्वल आएगा, L N one minus X two के। और हमें क्या चाहिए है, हमें सॉल्यूशन में चाहिए P naught by P S. यहाँ पे तो P S by P naught है और हमें यहाँ पे चाहिए P naught by P S. तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर दूंगा यहां भी और यहां भी। ये जो नेगेटिव है जब अंदर जाएगा तो P S by P naught इस पूरे की पावर माइनस वन हो जाएगी। पूरे पावर माइनस वन होने का मतलब क्या है, L N P naught by P S, और ये आ गया minus log natural one minus X two के इक्वल। और हमने पहले भी देखा था एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट भी हमने ये स्टडी किया था कि जो L N one minus X two है इसका अगर हम एक्सपेंशन सीरीज लेते हैं तो ये आती है minus X two minus one by two X two square minus one by three X two cube minus one by four X two raised power four and so on.
बट आपको पता है कि जो सॉल्यूशन है वो बहुत ही डाइल्यूट है। डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए जो मोल फ्रैक्शन होगा नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट का वो भी बहुत कम होगा। एक बहुत छोटी सी वैल्यू उसके लिए अगर स्क्वायर क्यूब या उसकी पावर ज़्यादा करते हैं तो और ज़्यादा छोटी हो जाती है, नेग्लिजिबल हो जाती है। तो ये वाली सारी टर्म जो पावर वाली हैं सारी नेग्लिजिबल हैं। तो ये अप्रोक्सीमेटली किसके इक्वल आएगा, L N one minus X two, X two के अप्रोक्सीमेटली इक्वल आएगा। और अगर एक्स टू के इक्वल आ रहा है तो इसका अगर मैं नेगेटिव ले लेता हूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, यानी माइनस के L N one minus X two किसके इक्वल आएगा, प्लस के एक्स टू के इक्वल आएगा। और हमें इसी की तो वैल्यू चाहिए थी, इसी की तो वैल्यू चाहिए थी, क्योंकि ये वैल्यू किसके इक्वल है, L N P naught by P S. तो ये वाली जो एक्स टू ये किसके इक्वल आ गया, L N P naught by P S किसके इक्वल आ गया, एक्स टू के इक्वल आ गया। हमने जो पीछे इक्वेशन ड्राइव की थी वो क्या थी, L N P naught by P S delta T F by R T naught square delta H F. अब ये जो वैल्यू है ये किसके इक्वल है, एक्स टू के इक्वल है। तो मैं इसको यहां से हटा के यहाँ पे क्या रख दूंगा, एक्स टू रख दूंगा। तो जो वैल्यू आएगी, वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट और delta T F delta H F R T naught square की इक्वेशन की फॉर्म में आएगी। तो एक्स टू किसके इक्वल आ गया, delta T F delta H F R T naught square. अगर मैं डेल्टा टी एफ यानी Depression in Freezing Point को अलग साइड ले जाता हूं और बाकी को एक्स टू की तरफ ले जाता हूं तो R T naught square by delta H F into mole fraction of solute. और आपने ये देखा था जब एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट किया तो इस तरीके की इक्वेशन जिसके अंदर R T naught square delta H, delta H था और एक्स टू था, इसको हम मोलैलिटी की टर्म में चेंज कर सकते हैं। हम एक्स टू जो कि मोल फ्रैक्शन है इसको N two upon N one plus N two रख के और इसको चेंज कर देंगे, मोलैलिटी की टर्म में ले जाएंगे, तो सेम जो इक्वेशन है वो रिड्यूस हो जाएगी किसमें, delta T F equal to K F M. वहां पे हमने डेल्टा टी बी लिया था, यानी कि जो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है उसकी बात की थी। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट के लिए जो फॉर्मूला आया था वो आया था के बी एम के, और के बी एम में क्या था, एम तो मोलैलिटी थी, के बी था मोलल एलिवेशन कांस्टेंट। यहां पे जो हम Depression in Freezing Point की बात कर रहे हैं, डेल्टा टी एफ क्या है, Depression in Freezing Point, M क्या है मोलैलिटी, और के एफ क्या है मोलल Depression कांस्टेंट। क्योंकि यहां पे क्या है, एक मोल कंसंट्रेशन हो अगर उस टाइम पे कितना Depression in Freezing Point होगा, वो वैल्यू किसके इक्वल है, के एफ के इक्वल है। तो के एफ क्या है, मोलल Depression कांस्टेंट। तो ये थी Thermodynamic Derivation of Depression in Freezing Point.